सभी जने, आज है हमारे पास दो गाड़ी, एक है हमारे पास प्लेटिना की 110 और एक है हमारे पास हीरो की Splendor Plus गोल्डन कलर में। तो आज अपन कंपेयर करने वाले हैं इन दो ही गाड़ियों को कि इनमें से कौन सी गाड़ी बेहतर है। तो सबसे पहले अपन जान लेते हैं platina 110 के टॉप फीचर्स के बारे में।
सबसे पहले शुरू करते हैं नीचे से। नीचे से अगर टायर पे आए तो यहाँ पे आपको एक डिस्क ब्रेक मिल जाता है। और टायर साइज की बात करें तो टायर साइज है आपका 80/100/17, ये इस तरीके का टायर साइज है। गार्ड की बात करें तो भैया बहुत मजबूत प्लास्टिक का बना है ये गार्ड। ऊपर की ओर अगर आए तो यहाँ पे एक इंडिकेटर है, इस साइड भी एक इंडिकेटर है, यहाँ पे एक LED light है और ये नॉर्मल हेलोजन बल्ब दिया गया है। अगर अपन इस साइड बात करें तो यहाँ पे एक मिरर है। यहाँ इस हैंडल के स्विच की बात करें तो यहाँ पे एक पास लाइट है, अपर डिपर का स्विच है, ये इंडिकेटर का स्विच है। इस तरीके की दिखती है इसकी चाबी, नॉर्मल की है। और यदि अपन चालू करें गाड़ी को तो इस तरीके से ये गाड़ी चालू हो जाती है। यहाँ पे स्पीडोमीटर है जहाँ पे आपको 120 तक मार्किंग दिख रही है। यहाँ पे आपकी गाड़ी बताती है कि कितनी चल चुकी है। यहाँ पे बात करें तो फ्यूल बताएगा कि कितना भरा हुआ है फ्यूल। यहाँ पे न्यूट्रल दिखा रहा है। यहाँ पे इंजन का स्विच है। ये लाइट परमानेंट जलती रहती है, इसको बंद नहीं किया जा सकता है। इस साइड की बात करें तो ये गाड़ी को स्टार्ट का स्विच है, ये लाइट ऑन ऑफ करने का स्विच है। इस साइड करेंगे तो देखिए ये लाइट जल जाती है। अभी गाड़ी स्टार्ट नहीं है फिर भी आसानी से ये लाइट जल जाती है, किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होती है। अब पीछे की तरफ आके बात कर लेते हैं तो पीछे की तरफ इस तरीके से एक लाइट दी गई है, इंडिकेटर दिए गए हैं, यहाँ पे एक रिफ्लेक्टर दिया गया है, नंबर प्लेट लगाने के लिए स्टैंड दिया गया है और ये इस तरीके का मडगार्ड, ये भी बहुत मजबूत मडगार्ड है। यहाँ पे आपको सस्पेंशन दिए गए हैं, यहाँ पे एक फुटरेस्ट दिया गया है। ये इस तरीके से दिखता है इसका साइलेंसर और ये है साइड लुक। 110 सीसी कंफर्टेक की बैचिंग। और अगर इस साइड अब हैंडल पे बात कर लें तो हैंडल पे इस तरीके से ये गार्ड दिए गए हैं, ये आपको गर्म हवा ठंडी हवा से बचाते हैं। यहाँ पे आपको गार्ड दिए गए हैं, इस साइड भी एक गार्ड दिया गया है, लेग गार्ड कहते हैं जिसे। यहाँ पे दी गई है आपको एक किक, यहाँ पे दिया गया है आपको बैक ब्रेक और यहाँ पे दिया गया है आपको अगला डिस्क ब्रेक। यहाँ पे डिस्क ब्रेक का कंट्रोल दिया गया है। नीचे की इंजन की तरफ बात करें तो ये है 110 सीसी का BS6 engine. और प्लेटिना की सबसे अच्छी बात ये भी है यहाँ पे आपको एक कार्बेटर भी मिल जाता है। ये इस तरीके से दिखता है इंजन।
और यहाँ पे एक स्विच दिया गया है।
तो अपन बात कर लेते हैं हीरो स्प्लेंडर प्लस के टॉप फीचर्स के बारे में।
तो टायर को साइज है 80/100। इसमें नॉर्मल ड्रम ब्रेक आते हैं, कोई भी डिस्क ब्रेक नहीं आते। पे दिया गया है साइड के अगर अपन बात करें तो पे है नी गार्ड, इस तरीके से दिखाते हैं गियर। और इस तरीके से अगर अपन साइड में देखें तो इतने पे दिखाते हैं आपको इंजन, इतने पे कोई भी कार्बेटर वगैरह नहीं दिखाते आपके लाने, मगर इतने पे जो एक गियर पेडल था है, इसके जो गियर है इस तरीके से ये पीछे की तरफ गियर डाले जाते हैं। अगर अपन इस तरफ की बात करें तो यहाँ पे है एक मिरर। इधर पे बात करें तो इधर पे है अपर डिपर का एक स्विच, इधर पे है इंडिकेटर का स्विच। अगर आप चाबी की बात करें तो ये चाबी कुछ इस तरीके की दिखाई देती है, ये चाबी है और ये है इसका स्विच, तो इधर पे लगा दो तो आप इधर पे देखें तो ये आपको स्टैंड का स्विच है, यदि स्टैंड लगा होगा तो ये जलेगा। ये i3S का स्विच है, यदि अगर अपन i3S on करेंगे या ऑफ करेंगे तो यहाँ पे ब्लैंक होगा। ये स्पीडोमीटर है जहाँ पे 140 तक मार्किंग है। इधर पे बताता है कि गाड़ी कितनी चल चुकी है, ये गाड़ी चल चुकी है 842 किलोमीटर। इधर पे बात करें तो यहाँ पे एक इंजन का स्विच है, ये लाइट का स्विच है, ये न्यूट्रल का स्विच है, जब गाड़ी न्यूट्रल में होती है तब जलता है। यहाँ पे है फ्यूल मीटर, यहाँ पे आप बताएंगे कि गाड़ी में कितना फ्यूल है। यहाँ पे बात करें तो स्प्लेंडर प्लस की बैचिंग है, यहाँ पे i3S की बैचिंग है। और पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पे है एक फुटरेस्ट और यहाँ पे एक लॉन्ग फुटरेस्ट दिया गया है, इसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी है। यहाँ पे नॉर्मल आपको शॉक अब्जॉर्बर्स मतलब शॉक अप्स दिए गए हैं। यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे भी एक इंडिकेटर है, यहाँ पे भी एक इंडिकेटर है। ये नंबर प्लेट लगाने के लिए यहाँ पे स्क्रू वगैरह दिए गए हैं, यहाँ पे आप नंबर प्लेट लगवा सकते हैं। यहाँ पे आपको एक रिफ्लेक्टर लाइट दी गई है और यहाँ पे आपको नॉर्मल हेलोजन ये टेल लैंप दिया गया है। इस साइड की बात करें तो यहाँ पे एक हुक दिया गया है जहाँ पे आप कोई भी अपना सामान टांग सकते हैं। इस साइड की बात करें तो यहाँ पे भी एक और फुटरेस्ट दिया गया है। यहाँ पे आई स्प्लेंडर प्लस की फिर से बेचेंगे, यहाँ पे i3S की फिर से बेचेंगे। यहाँ पे एक किक दी गई है, एक और फुटरेस्ट दिया गया है और ये है आपका ब्रेक पेडल। इससे आपका जो पिछला ब्रेक है ये कंट्रोल होता है। और ब्रेक की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे भी ड्रम ब्रेक आता है, कोई भी डिस्क ब्रेक नहीं आता है। यहाँ पे आपको पावर स्टार्ट की बैचिंग मिलती है, गाड़ी में सेल्फ भी आता है। की आवाज़ सुना के बता देते हैं, एक मिनट। तो गाड़ी की आवाज़ की बात करें तो काफ़ी तेज आवाज़ है गाड़ी की।
तो जौन सी गाड़ी आपको लेना चाहिए वो गाड़ी है प्लेटिना की 110 सीसी। यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में। Tata bye bye.